हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम छोटे से जो ब्लाउज पीस के टुकड़े बचे होते हैं उसका रीयूज़ करेंगे और इसमें से हम दो डीआईवाई बनाएंगे। आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे और ट्रेडिशनल लुक के लिए बहुत ही अच्छे लगेंगे आपको। तो सबसे पहले मैंने ये एम्ब्रॉयडरी किया हुआ ब्लाउज पीस का छोटे से टुकड़े लिए हैं एट बाय एट इंचेस के। नीचे से मैंने राउंड शेप कट किया है और देखिए यहाँ पे ऊपर की ओर हम यहाँ पे 1.5 या 2 इंचेस पे इस तरीके से कट लगाएंगे और हाफ इंचेस ऐसे हमें मार्किंग करनी है और कट कर लेना, कट कर लेना है। तो इसी तरीके से आप सामने की साइड कट कर लें और दूसरा पार्ट भी आपको कट करना है। अब कोई भी आपके पास जो लेस अवेलेबल है वो आप इस तरीके से गोटा पट्टी या फिर इस तरीके से मोती वाली अटैच कर सकते हैं। तो ऐसे आपको पूरे राउंड में अटैच करना है, जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लीजिएगा। और इस तरीके से अटैच करने के बाद इसी के नाप से हमने नॉन वन कट किया। उसके ऊपर ये पार्ट हमें उल्टा रखना है, यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच करना है। ऊपर थोड़ा सा हमें खुला रखना है, बाकी हमें पैक कर लेना है। एक्स्ट्रा जो भी नॉन वन आपको दिख रहा है वो आप निकाल लीजिए। देखिए यहाँ पे मैंने नॉन वन यूज़ किया है, लेकिन आप यहाँ पे कपड़ा सिंपल सा यूज़ कर सकती हैं। एम्ब्रॉयडरी एम्ब्रॉयडरी की वजह से यहाँ पे ये थिक कपड़ा लग रहा है और यहाँ पे हमने ये नॉचेस लगाए हैं जहाँ जहाँ राउंड शेप था, कॉर्नर था वहाँ पे। उसके बाद हम इसे सीधा करेंगे, इस तरीके से आपको सीधा कर लेना है। और फिर देखिए यहाँ पे हमने जो कट लगाया था 2 इंचेस पे, वहाँ पे और जहाँ हमें स्टिच करके पैक करना है, ऐसे फोल्ड करते हुए पैक हो जाएगा। और यहाँ पे स्टिच कर लीजिए। स्टिच करने के बाद दोनों पार्ट को इसी तरीके से फोल्ड करके रेडी कीजिए। फिर आप दोनों पार्ट को मिला लीजिए। देखिए यहाँ पे हमने फोल्ड कर लिया और इस तरीके से इसे मिला लीजिए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक। अब हमें क्या करना है, आप कपड़े की डोरी भी ले सकते हैं, ऐसी रेडी भी ले सकते हैं। तो नाप कैसे लेना है, यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखना है। जैसे मैंने यहाँ पे टेन इंचेस मतलब ट्वेंटी इंचेस की दो डोरियाँ ली है और इसे यहाँ से हम इन करेंगे, दूसरी साइड से निकालेंगे। वैसे ही सामने साइड से आपको इन करना है और दूसरी साइड से निकालना है। आमने सामने आपको करना है अपोजिट साइड, ताकि हम दूरियां को डोरी जो है उसे खींच सकें। देखिए कुछ इस तरीके से आपको आमने सामने रखना है। तो यहाँ पे इन करने के बाद आपको क्या करना है, दोनों साइड नॉट लगा लेनी है। तो ये हमारी प्यारी सी पोटली बैग रेडी है। तो अभी जो हमारे त्यौहार आ रहे हैं, रक्षाबंधन, जन्माष्टमी, तो तब जब हम ट्रेडिशनल लुक में रेडी होंगे तो ऐसी हमारी पोटली बैग बहुत ही प्यारी लगेगी। तो ये जल्दी से हो जाती है, आपकी पार्टी वेयर कुर्ती साड़ी के साथ अच्छी लगेगी। उसके बाद सेकंड DIY है, टेन बाय नाइन इंचज़ का कपड़ा लिया है, नीचे नॉन वन ऑलरेडी अटैच कर लिया है। तो जहाँ पे आप राइस बैग यूज़ कर सकती हैं। और फिर यहाँ से आप राउंड शेप दीजिए कुछ इस तरीके से और इसे फोल्ड करते हुए दूसरी साइड कट कर लीजिए। सेम नाप आ जाएगा आपका। देखिए कुछ इस तरीके से आपको कट लगाना है। कट लगाने के बाद आपको क्या करना है, छोटे-छोटे टुकड़े लेने हैं। तो ये मैंने लिए हैं 2.5 बाय 2.5 इंचेस के हैं और ये जो पार्ट है उसे सेंटर से आपको मार्क करना है, नॉचिस लगा देना है इसे फोल्ड करके। फिर हम ये जो 2.5 बाय 2.5 इंचेस का पार्ट है उसे भी नॉचिस लगाएंगे दोनों पार्ट में ऐसे, और फिर नीचे दोनों को मिलाते हुए आपको स्टिच करना है यहाँ पे दोनों साइड। स्टिच करने के बाद आपको क्या करना है, इसे करना है फोल्ड, कुछ ज़्यादा नहीं करना है। यहाँ से आप फोल्ड करके स्टिच करें दोनों साइड, ऐसे फोल्ड कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए हमने थोड़ा सा ऊपर खुला रखा है और स्टिच कर लिया है। अब दूसरी साइड का जो पार्ट है उसे भी हम स्टिच करके फोल्ड कर लेंगे, यहाँ पे अटैच कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर का पार्ट है उसका नाप लेंगे और उससे पहले हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट आप लंबाई अपने हिसाब से रख सकते हैं, लेकिन मैंने ली है इलेवन इंचज़ की। और यहाँ पे हम दोनों साइड आमने सामने सेंटर में जितनी भी जगह रखनी है उतनी रख के अटैच करना है। अब हम यहाँ पे जिप को नाप लेंगे इस तरीके से और दो जिप ले लेंगे जिसका नाप इलेवन इंचज़ है और हम तीन पार्ट लेंगे सिक्स बाय इलेवन इंचज़ के। तो नाप कैसे लिया है हमने, तो यहाँ से हमने नाप लिया फोर पॉइंट फाइव इंचज़ आ रहा है यहाँ, तो हमने क्या किया उसे थोड़ा सा बड़ा रखा है, इसीलिए सिक्स इंचज़ रखा है। अब तीनों पार्ट को आपको क्या करना है, इसमें से एक पार्ट लीजिए, उसके ऊपर एक जिप, फिर दूसरी जिप और स्टिच करके जोड़ दीजिए। अब हम सेंटर में एक स्ट्रिप लगाएंगे इलेवन इंचज़ की, जिसे ऐसे फोल्ड करते हुए आपको अटैच करना है और इसके ऊपर टॉप स्टिच कर लेनी है। फिर हमारे नॉन वन के जो दो पार्ट हमने कट किए थे इलेवन बाय सिक्स इंचज़ के, उसे लेना है। देखिए नॉन वन अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप अस्तर ले लीजिएगा। और फिर दोनों साइड अटैच करने के बाद आपको क्या करना है, जिप के अंदर रनर डाल देना है। रनर डालने के बाद नीचे से तीनों पार्ट को पकड़िए, यहाँ तक स्टिच कर लीजिए। स्टिच हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ये जो पार्ट है हमारा उसके साथ हमने थोड़ा सा खुला छोड़ा था, तो ये पॉकेट को पीछे करें, यहाँ पे दोनों को पकड़िए और स्टिच करें। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करते जाएंगे, यहाँ तक आएंगे, स्टिच करेंगे। उसके बाद हम स्टिच करने के बाद ये जो बॉर्डर है उसे ऐसे पॉकेट को पीछे पुश करके दोनों को जोड़ लेंगे ऐसे स्टिच करके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो थोड़ा सा खुला लग रहा है ना उसे पैक करेंगे स्टिच करके, और फिर दूसरी साइड का जो पार्ट ये हमारा खुला है उसे भी यहाँ से सिलाई करते हुए आपको पैक कर लेना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने पैक कर लिया है। अब देखिए ये पॉकेट का ये पार्ट हमने खुला रखा है, वहाँ से हम जिप को ओपन करेंगे, बैक को करेंगे सीधा, और यहाँ पे हम पॉकेट वाला जो तीन पार्ट है हमारा इलेवन बाय सिक्स इंचज़ का उसे पैक करेंगे। तो ये कितनी प्यारी सी दोनों बैग बनी है जो हमारे अभी के जो त्यौहार है ट्रेडिशनल लुक के लिए परफेक्ट है और छोटी बच्चियों को गिफ्ट में देने के लिए भी परफेक्ट है। तो होप करती हूँ दोनों वीडियो आपको आइडिया अच्छा लगा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, जय भारत।